पीएम मोधी के साथ नितीश कुमार की वो तस्वीरे वो वीडियोज वाइरल होना और फिर नितीश कुमार की अपने दल के नेताओं के साथ जमीनी हकीकत जानने के लिए मिटिंग लेना क्या कुछ कहता है इशारे क्या है बिहार की राजनिती में खुब रंग नजर आते हैं बिहार की राजनिती और खास तोर पर नितीश कुमार नितीश कुमार एक ऐसे नेता जिनके बारे में हम कहले कि सबसे ज्यादा चर्चाएं सबसे ज्यादा अटकलों का बाजार गर्म होता है उस नेता का नाम है नितीश कुमार हलां कि हम आपको बता दें कि हमारे देश में कई ऐसे नेता हैं, जो दिन भर खबरों में छाय रहते है, जिनके विज्ञापन, जिनके न्यूज, जिनके समाचार, दिन रात आपको सुनाई पढ़ते होंगे, लेकिन वो जो खबरें आपको दिखती होंगी, वो सुर्खियां दिखती होंगी, नेताओं के चेहरे दिखते ह वह मैनेजमेंट की बदोलत दिखते हैं लेकिन नितीश कुमार एक ऐसा चेहरह एक ऐसा नाम जो मीडिया में सिर्फ इसलिए चर्चा में रहते हैं कि नितीश कुमार इशारे खूब करते हैं और उन इशारों में कोई ज़रूरी नहीं कि सच्चाई हो जी हां इस बात का ध्या दफ़े ऐसा होता है कि नितीश कुमार के बारे में जो सोचा जाता है जो कहा जाता है वह बात सही साबित हो जाता है हम बात कर लेते हैं नितीश कुमार की कि क्या अर्थ है वन टूवन अपनी पार्टी के निताओं से मुलाकात करना दरसल नितीश कुमार की राजनिती को आ कोई इसका अन्दाजह नहीं लगा सकता है यहां तक कि नि exist कुमार के आ, पास उनके साथ उनके इर्द गिर्द रहने वाले लोग भीมि निदिज कुमार के अगले कदम के बारे में जनकारी हासल बारे में हमारे कामों के बारे में क्या सोचते हैं विपक्षी जो है हमारे सामने उनके बारे में क्या सोचते हैं हमारे काम का प्रभाव क्या है कौन कौन काम कहां कहां हो रहा है ये तो हो गई सरकार की बात इसके साथ ही नितीश कुमार संगठन की बात करेंगे संगठन पर च जाएगी 2014 में जब लोग सभाय के चुनाव हुए तो जनता दे उनाइटेड अकेले चुनाव लड़ी थी कुछ छोटे सहयोगियों का अगर नाम ले ले तो लेकिन 2019 के लोग सभाय चुनाव में वो भारते जनता पाटी के साथ गए 17 सीटे मिली उनको लड़ने के लिए 40 में से 17 सीटों पर उन्होंने चुनाव लड़ा और 16 सीटों पर जीत हासिल हुई लेकिन अब परिस्थितियां बदली हुई है अब नितीश कुमार और उनकी पार्टी जनता दली उनाइटेड कॉंग्रेस और RJD लेफ्ट पार्टियों के महागडबंधन के साथ है जैसे इंडिया गडबंधन रास्टी इस्तर पर नाम दिया गया है अब ऐसे में यहां सवाल खड़ा होता है कि नितीश कुमार की पार् पर लड़ना चाहिए उमिद्वार कौन होंगे जो अभी लोकसभा के सांसद है उनकी स्थिति क्या है इन तमाम मुद्दों पर नितीश कुमार अपनी पार्टी के नेताओं से वन टुवन मिटिंग करेंगे और 11 से 12 सितंबर के बीच यह बैठक होनी है और यह बैठक इसलि महिम रास्टपती महोदया अधर्णिया द्रौपदी मूर्मो जी ने जी 20 को लेकर तमाम जो महमान आय थे उनके सम्मान में स्वागत भो यानि डिनर का आयोजन किया था इसमें देश के तमाम राजियों के मुख्यमंत्रियों को बुलावा भेजा गया था लेहाजा वाइरल हो जाती है जिसमें नितीश कुमार प्रधान मंत्री नरिंद्र मोधी और जारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत् सोरेन के साथ नजर आते हैं प्रधान मंत्री के साथ होते भी तो कोई बड़ी बात नहीं थी रास्टपती महोदया के साथ भी तस्वीरें आती कोई जारगंट के मुख्य मंत्री भी इस देश के मुख्य मंत्री है नितीश कुमार के सहयोगी भी है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी भी इस देश के प्रधान मंत्री है और किसी भी राज्य के मुख्य मंत्री के साथ वो तस्वीर खिचा सकते हैं लेकिन इस तस्वीर में जो तस्वीर है ये खूब वाइरल हुई फिर तरह तरह के अटकलों का बाजार गर्म हो गया क्योंकि देड़ साल के बाद जब से नितीश कुमार ने NDA का साथ चोड़ा है भारती जनता पार्टी का साथ चोड़ा है देड़ साल के बाद नितीश और नरेंद्र नितीश कुमार औ सोनने में शायद बड़ा मजाता है संभाता वह बहुत आनंदित होते हैं इसलिए ऐसी चर्चाओं को सुनते रहे और लास्ट में बोलते हैं अरे ऐसी कोई बात नहीं है आप तो सब जानते ही हैं अपना स्टाइल है नितीश कुमार के बोलने का अब इसके साथ ही बता दे कि प्रखंड अध्यक्षों जिला प्रभारियों विधान सभब प्रभारियों से लगबग 534 प्रखंड अध्यक्षों के साथ वन टुवन मिटिंग करेंगे संगठन चुनाओं और सरकार पर चर्चा करेंगे बिहार की राजनिती के लिए बड़ा अपडेट है बड़ी खबर है ऐसा ही वीडियो के लिए बने रही हमारे साथ धन्यवाद